नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के youtube channel पर और मैं संपत लेड आप सभी के लिए आज 11 जनवरी 2023 की नई अपडेट लेके हाजिर हो चुका हूं, जिसमें हमेशा की तरह नई अपडेट्स आप सभी के लिए इसमें जो है मैंने ऐड की है, ठीक है। और साथ ही कंप्यूटर अनुदेशक और सूचना सहायक भर्ती के बारे में भी जो है इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं आज आरबीएससी की जो बोर्ड परीक्षा है उसको लेकर जो है परीक्षा जो है अब 16 मार्च से होने जा रही है, तो उसके ऊपर अपडेट आई है। टेक्निकल हेल्पर भर्ती का परीक्षा परिणाम आ चुका है। राजस्थान सेट परीक्षा का जो अपडेट है वो आ चुका है और राजस्थान में 3048 पदों पर कौन सी नई भर्ती आई है उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहली अपडेट आरबीएससी 10वीं व 12वीं की मुख्य परीक्षाएं 16 मार्च से होगी। इस बार 20 लाख से अधिक छात्र परीक्षाओं में बैठेंगे। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की कक्षा 10 और 12वीं की मुख्य परीक्षाएं 16 मार्च 2023 से शुरू होगी। परीक्षाओं की तैयारी को लेकर बुधवार को शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला की अध्यक्षता में जयपुर में हाई पावर कमेटी की मीटिंग होगी। मीटिंग के बाद विस्तृत कार्यक्रम बोर्ड कार्यक्रम जो है वो आपके जारी करेगा। अगला देखिए आपके टेक्निकल हेल्पर भर्ती के 1512 पदों पर भर्ती परीक्षा का जो है आपके परिणाम जारी हो चुका है। राजस्थान डिस्कॉम के टेक्निकल हेल्पर तृतीय के जो है 1512 पदों पर भर्ती की मुख्य परीक्षा का परिणाम मंगलवार को जारी कर दिया गया है। परिणाम तीनों विद्युत वितरण निगमों की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। डिस्कॉम के चेयरमैन भास्कर ए सावंत ने बताया कि मुख्य परीक्षा सत्ताईस व दो नवंबर को हुई थी। अभ्यर्थी अपने रजिस्ट्रेशन नंबर व जन्म दिनांक से अपना रिजल्ट देख सकते हैं। इसको लेकर अभ्यर्थियों को ईमेल व एसएमएस से सूचना भेज दी गई है। अगला देखिए सेट परीक्षा शुल्क महंगा, अब 750 की जगह 1500 रुपए लगेगा। प्रदेश के कॉलेजों में हुई असिस्टेंट प्रोफेसर पदों की भर्ती के लिए आयोजित की जाने वाली राजस्थान राज्य पात्रता परीक्षा सेट का शुल्क दो गुना हो गया है। नई एजेंसी ने परीक्षा का शुल्क पंद्रह सौ रुपए तय किया है, जबकि पूर्व में आरपीएससी ने सात सौ पचास रुपए रखा था। अब यह परीक्षा गुरु गोविंद ट्राइबल यूनिवर्सिटी बांसवाड़ा आयोजित कर रही है, तो इसके लिए यहाँ पर इसमें जो है ये पेमेंट रखा गया है। देखो अब शुल्क क्या है वो देख लीजिए आप। यूनिवर्सिटी द्वारा सामान्य एसबीसी ओबीसी राजस्थान के स्टेट राज्य के बाहर के अभ्यर्थियों के लिए पंद्रह सौ रुपए शुल्क तय किया गया है। पहली बार बैठने जा रहे ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों के साथ ही एसबीसी ओबीसी राजस्थान के अभ्यर्थियों के लिए बारह सौ रुपए तथा एससी एसटी rajasthan स्टेट और सभी प्रकार के पीडब्ल्यूडी अभ्यर्थियों के लिए जो है सात सौ पचास रुपए इसमें शुल्क रखा गया है। आरपीएससी ने दो हज़ार तेरह में सात सौ पचास रुपए लिया था। अब देखिए इसमें कौन कौन जो है सब्जेक्ट है, तो chemical science, commerce, computer science and application, earth science है, एजुकेशन, अंग्रेजी, environmental science, geography, Hindi, history, home science, law, life science है, management, mathematical science, music, philosophy है, फिजिकल एजुकेशन है और फिजिकल साइंस विषय के लिए भी परीक्षा होने जा रही है। अगली अपडेट देखिए आपके होमगार्ड के 3842 पदों पर कल से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। rajasthan homeguard निदेशालय ने जो है होमगार्ड जवानों के तीन हजार आठ सौ बयालीस पदों पर नामांकन के लिए 12 जनवरी से 11 फरवरी रात्रि 12 बजे तक जो है ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता आठवीं पास और न्यूनतम आयु 18 वर्ष एवं अधिकतम आयु 35 वर्ष होना आवश्यक है। इसमें बॉर्डर होमगार्ड के दो सौ संतानवे एवं शहरी होमगार्ड के तीन हजार पाँच सौ पैंतालीस पद हैं। उप महासमादेष्टा विजय सिंह बाम्बू ने बताया कि नामांकन प्रक्रिया के लिए निर्धारित परीक्षा स्थल पर पंजीकरण एवं प्रमाण पत्रों जांच की जाकर जो है आपके शारीरिक दस्ता एवं शारीरिक माप तोल परीक्षण आयोजित होगा, उसके बाद ही जिनका सिलेक्शन होगा। इसके लिए आप जो है requirement two dot rajasthan dot government dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा सूचना सहायक भर्ती को जारी करवाने और कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का परिणाम जारी करवाने को लेकर कल जो है R S M S S B board जो है कार्यालय उसका घेराव किया गया था। तो वहां से अब ये अपडेट आई है कि जो इस सप्ताह के अंतिम में या फिर दूसरे सप्ताह के स्टार्टिंग तक जो है इस भर्ती को रिलीज करने के सबसे ज्यादा चांसेज है, हंड्रेड परसेंट चांसेज हैं। और कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती जो है उसका 26 जनवरी से पहले जो है रिजल्ट आना बताया जा रहा है। इसके अलावा भी अगर आप किसी भी वैकेंसी के ऊपर अपडेट प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आपकी जो भी राय है नीचे जरूर लिखिएगा, आपके क्वेश्चंस जरूर लिखिएगा। इसी प्रकार चैनल को सपोर्ट करते रहें, आगे बढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।